नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं पटना की 11 फटाफट खबरों को। Patna Airport और रेलवे स्टेशन पर होली में घर आने वालों की दिखी भीड़। बिहार में आज अधिकतर जगह पर होली का त्यौहार मनाया जा रहा है। ऐसे में patna Airport और रेलवे स्टेशन पर आने वाली भीड़ की भी लगातार देखने को मिल रही है। बीते दिन भी स्टेशन और एयरपोर्ट पर ऐसा ही माहौल देखने को मिला। शुक्रवार को patna Airport पर काफी संख्या में यात्रियों की भीड़ दिखी। हालांकि पटना में होली आज यानी 19 मार्च को मनाई जा रही है, जिसको लेकर आज भी patna Airport पर देश के कई हिस्सों से लोग अपने घर पहुंच रहे हैं। यहाँ तक कि विदेशों से भी लोग अपने घर होली में आ रहे हैं। पटना में होली को लेकर पुलिस अलर्ट। आज होली के मौके पर पटना में किसी तरीके की अप्रिय वाकया घटित ना हो, इसको लेकर के राजधानी पटना में पुलिस अलर्ट मोड में नजर आ रही है। साथ ही चौक चौराहों पर वाहन चेकिंग का माहौल देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही आज शराब पीने वालों पर खास करके पुलिस की पैनी नजर रहने वाली है। शहर में शांति व्यवस्था कायम रहे, इसको लेकर पटना पुलिस को पूरी तरह से सतर्क कर दिया गया है। ऐसे में अपराध पर नियंत्रण, अवैध रूप से हो रही शराब की तस्करी को रोकने के लिए पटना पुलिस हड़ताली मोड़ चौराहे पर वाहन जांच कर रही है। महिला ट्रैफिक पुलिस के द्वारा सभी गाड़ियों की बारी बारी से तलाशी भी ली जा रही है। पटना में टला बड़ा हादसा। बीते दिन राजधानी पटना में बड़ा हादसा होते होते टल गया। दरअसल हुआ कुछ यूं कि राजधानी पटना के कदमकुआं थाना क्षेत्र के भिखन्ना पहाड़ी में होलिका दहन की रात एक कोल्ड स्टोरेज से अमोनिया गैस रिसाव में अफरा तफरी मच गई। समय रहते एसडीआरएफ की टीम ने रिसाव बंद कर दिया, वरना बड़ा हादसा हो सकता था। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि जिला कंट्रोल रूम और सिटी मजिस्ट्रेट की तरफ से एसडीआरएफ को सूचना मिली कि किसान कोल्ड स्टोरेज भिखना पहाड़ी के पास पटना से अमोनिया गैस का रिसाव हो रहा है। इसके बाद ही आनन फानन में टीम मौके पर पहुंची। पटना स्टेशन पर पहुंची DRM की टीम ऑन ड्यूटी सो रहे कर्मियों को किया निलंबित। बीते दिन दानापुर DRM ने पटना जंक्शन पर बड़ी कार्रवाई की, जिसके तहत काम में लापरवाही बरत रहे 3 कर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। इसमें 2 बुकिंग क्लर्क रात में टिकट खिड़की पर सो रहे थे, जबकि अनियमितता ड्यूटी की शिकायत पर सेक्शन ट्रैफिक इंस्पेक्टर को निलंबित कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि यात्रियों की आ रही भीड़ को देखते हुए दानापुर DRM औचक निरीक्षण के लिए बुधवार और गुरुवार की रात पटना जंक्शन पर पहुंची थी। DRM Prabhat Kumar ने पाया कि 2 बुकिंग क्लर्क टिकट खिड़कियों पर सो रहे हैं। पटना में नीरा बिक्री के लिए बनेंगे 51 सेंटर। जैसा कि आप सबको पता है कि राजधानी पटना समेत पूरे बिहार में बिहार सरकार की तरफ से शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन फिर भी कई लोग शराबबंदी कानून का पालन करना जरूरी नहीं समझ रहे। ऐसे में ही लोगों के लिए बिहार सरकार ने अब बिहार में नीरा उत्पादन पर जोर देने का ऐलान किया है, जिसको लेकर ही पटना में 51 सेंटर बनाए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की योजना के अनुसार बिहार सरकार राज्य के 38 जिलों में नीरा बिक्री केंद्र खोल रही है। राजधानी पटना में भी 51 सेंटर बनाए जा रहे हैं। इन सेंटरों पर 1 अप्रैल से नीरा की बिक्री शुरू की जाएगी। इन नीरा सेंटर को लेकर के जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने बैठक भी की है। बैठक में शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करने पर जोर दिया गया है। तोड़े जाएंगे पटना विश्वविद्यालय के हॉस्टल नंबर 8 और 9। पटना विश्वविद्यालय के हॉस्टल नंबर 8 और 9 को तोड़े जाने की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार पुराने प्रेम भवन पर भी बुलडोजर चलाने की तैयारी हो रही है। इसके साथ ही विश्वविद्यालय के सालों पुराने प्रेम भवन को भी अब गिराने को विश्वविद्यालय प्रबंधन की तरफ से मंजूरी मिल गई है। विश्वविद्यालय की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार सैदपुर के दोनों हॉस्टल की जगह पर एक नए पीजी का हॉस्टल निर्माण किया जाएगा, जिसके अलावा प्रेस भवन का कुछ हिस्सा भी वाणिज्य कॉलेज का है, जिसे अब तोड़ा जा रहा है।
पटना जंक्शन से इतने करोड़ का सोना हुआ जब्त। बीते दिन पटना जंक्शन से 26 सोने के बिस्किट के साथ ही डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू की टीम ने 2 तस्करों को गिरफ्तार किया है। इनपुट के आधार पर ही पटना जंक्शन पर टीम ने छापेमारी की, जिसके बाद इन्हें रंगे हाथों पकड़ा गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इन दोनों तस्करों ने इन सभी सोनों को जूतों और ट्रॉली बैग में छुपाकर दिल्ली डिलीवरी के लिए ले जाने की कोशिश की थी। बरामद किए गए सोने का कुल वजन 4 किलो 322 ग्राम बताया जा रहा है, जिसकी कीमत 2 करोड़ 26 लाख के आसपास बताई जा रही है। बिहार के कुम्हरार पार्क में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। ये पर्यटन स्थल के तौर पर एक ऐतिहासिक स्थल है, जहां विभिन्न राजाओं और उनके काल से जुड़े महत्वपूर्ण साक्ष्य और अवशेष मौजूद है। यहां आकर आप इतिहास और उत्खनन से जुड़े बहुत सारे साक्ष्य यहां पर देख सकेंगे। होली पर इस बार भी मुख्यमंत्री के पटना वाले आवास पर पसरा है सन्नाटा। बिहार के मुखिया सीएम नीतीश वैसे तो सादगी भरा ही होली खेलते हैं, लेकिन पिछले कुछ सालों की बात करें तो किसी न किसी कारण से उन्हें होली नहीं मनाने का फैसला लेना पड़ा है। पिछले 2 साल में होली पर कोरोना वायरस का असर देखने को मिला। सीएम नीतीश कुमार ने भी कोरोना के कारण 2 साल होली नहीं मनाई। सीएम आवास पर भी होली के अवसर पर कोई आयोजन भी नहीं हुआ था। वहीं इस बार भी मुख्यमंत्री आवास में सन्नाटा पसरा है। सीएम नीतीश जनसंवाद यात्रा पर है। राजधानी पटना में कोविड-19 के मामलों में लगातार जारी है गिरावट। बिहार में कोविड-19 के मामलों में गिरावट देखने को मिल रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 7 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 50 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही राजधानी पटना की बात करें तो यहाँ पर एक भी मामले की पुष्टि नहीं हुई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, बीते कुछ दिनों से राजधानी पटना में लगातार मामलों में गिरावट जारी है। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 47,480 रुपये था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 51,790 रुपये था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो 69,000 रुपये था। इसके साथ ही राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत 105.93 रुपये प्रति लीटर और डीजल के दाम 91.09 रुपये प्रति लीटर थे। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम 32 डिग्री सेल्सियस, वहीं न्यूनतम 22 डिग्री सेल्सियस है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया है, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है दीपक कुमार, सोनू सिंह, प्रभा कुमारी, प्रहलाद जोशी, सुमन कुमार, राधेश्याम। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहें। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आज होली के मौके पर राजधानी पटना में सुरक्षा के लिहाज से पुलिस का कड़ा पहरा देखने को मिल रहा है या नहीं? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।